Alright guys welcome back everyone तो आज हम पढ़ने वाले हैं पहली एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा? हमने सीखा कि यूक्लिड डिवीज़न एल्गोरिथम क्या होता है, इसका क्या पर्पस है। हमने लास्ट टाइम इसको किया, ठीक है ना? एंड then हमने एक एग्जांपल जो ऑलरेडी बुक के अंदर थी, हमने इससे पहली वाली जो पिछली क्लास है, हमने उसको इसके अंदर सॉल्व किया। एंड यहाँ पे हम जो है पहली एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन करने जा रहे हैं, जिसमें क्वेश्चन कहता है use Euclid's division algorithm to find HCF of 135 and 225 पहला पार्ट हमारा ये है, आज हम इसको करने वाले हैं। देखिए what you have to do is आपको सिंपली क्या करना है कि जो प्रोसीजर ऑलरेडी हमने, जो स्टेप्स हमने एल्गोरिदम के पिछली क्लास में सीखे थे, वैसे के वैसे सेम के सेम आपने जहाँ पे उनको रिप्लिकेट करना है, जहाँ पे फॉलो करना है। यहाँ पे दो चीज़ें समझने वाली इंपॉर्टेंट है। एक जो आपको जहाँ पे जो इस साइड में आप चार्ट इस तरह से जो है ड्रा करते हैं इसका, एंड सेकंड थिंग जो आप स्टेप्स लिखते हैं, उसके अंदर जो इंग्लिश लिखी जाती है, वो भी आपको वो उसका आते होना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारा फर्स्ट है and two two five let's solve it solution ऐसे ही लिखते हैं। ओके तो इसके अंदर हम क्या करेंगे? सबसे पहले जो पहला हमारा होता है कि हम अगर हमें इस पे यूक्लिड डिवीज़न लेमा अप्लाई करना है तो हमें देखना है इनमें से बड़ा डिजिट बड़ा नंबर कौन सा है। जहाँ पे है 225 एंड 135 तो ऑब्वियसली बड़ा हमारा हुआ 225 तो हमारा क्या प्रोसीजर होता है? जो हमारा बड़ा नंबर है हम उसको लिखते हैं इस तरह बॉक्स के अंदर एंड जो हमारा छोटा नंबर होता है हम उसको लिखते हैं बॉक्स के बाहर। बट ये चीज़ तो हमने की इस तरह से चार्ट पे, बट हमें जहाँ पे इंग्लिश के अंदर यही चीज़ यहाँ पे जो है लिखनी होती है। तो कैसे लिखेंगे हम? सी ऐसे लिखते हैं। सपोज करते हैं हम इसको लिखेंगे ऐसे, let A is equal to two two five. A मैं मान रहा हूं जो बड़ा हरफ है, बड़ा इनमें से कौन सा नंबर है? टू टू फाइव बड़ा नंबर है, तो मैं इसको ए मान रहा हूं। क्यों मैं इसको बड़े को क्यों ए मान रहा हूं? क्योंकि यूक्लिड डिवीजन लेमा की जो इक्वेशन है वो है A is equal to B Q plus R. हम यूक्लिड डिवीजन लेमा जो अप्लाई कर रहे हैं ए एंड बी पे अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है ना। तो जहां पे ए ऑब्वियसली हमेशा मैं बड़ा रखता हूं जो अंदर रहता है, एंड बी जो होता है बाई कन्वेंशन मैं उसको छोटा एज्यूम करता हूं, ठीक है ना। Let A is equal to two two five and B is equal to one three five, ठीक है ना। हेयर A is greater than B, A जो है बी से बड़ा है, या मैं इस तरह कह सकता हूँ कि टू टू फाइव जो है, टू टू फाइव हमारा ये ये बड़ा है किससे, वन थर्टी फाइव से। हमारा टू टू फाइव बड़ा है किससे, वन थर्टी फाइव से। तो मैं सिंपली इसको लिखूंगा कि apply to find HCF we have to apply Euclid division lemma. Step first, यहां से हमारे स्टेप जो है इसको याद रखना है। टू फाइंड HCF मतलब कि HCF निकालने के लिए ऑफ 135 एंड 225, 225 इन दो नंबर्स का HCF निकालने के लिए apply Euclid division lemma, apply Euclid division lemma on 135 and 225, इन दो पे आप यूक्लिड डिवीजन लेमा को अप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा। हम आगे लिखते हैं फिर इस तरह से we get. जब हम यूक्लिड डिवीजन लेमा लगाते हैं तो हमें क्या मिलता है वो हम लिखते हैं नीचे। तो 135 एंड 225 हमने अंदर रखा, 135 बाहर रखा बाय कन्वेंशन, एंड हम इस पे अप्लाई कर रहे हैं जहां पे हमें जो है डिवीजन करनी होती है, राइट। तो 135 को कितनी, कितने सौ में, कितने नंबर से मैं गुना करूंगा कि जहां तो मुझे 225 आए या इससे कम आए, इमीडिएट कम, ठीक है। तो 135 को अगर मैं दो से करूंगा तो ऑब्वियसली 225 से बढ़ जाएगा, इसलिए मैं बेहतर यही समझूंगा कि इसको एक से ही किया जाए। 135 तो आ जाएगा 135 ही। इसको और इससे मल्टीप्लाई जब मैं करूंगा तो अल्टीमेटली मेरे पास 135 ही आ जाएगा। पाँच में से पाँच निकालूंगा आएगा ज़ीरो, जहाँ पे दो है, दो छोटा है इसलिए मैं एक यहाँ से इस साइड में लाऊंगा, हो जाएंगे बारह, बारह में से तीन निकालूंगा मैं बन रह जाएंगे नौ, नाइन्टी। जहाँ पे बचा वन, वन में से वन निकालूंगा तो ज़ीरो बचेगा। तो इस वक्त मेरा जो रिमाइंडर है वो 90 आ गया। हमने सीखा था ये वाला डिवाइज़र है, ये वाला डिविडेंड है एंड यहाँ वाला एक क्वोशेंट है, नीचे रिमाइंडर जो है ये यहाँ पे 90 आया है। अब यूक्लिड डिवीजन लेमा मुझे कहता है अगर आपका जिस स्टेप में रिमाइंडर ज़ीरो आएगा, जिस स्टेप में रिमाइंडर ज़ीरो आएगा उस स्टेप का डिवाइजर that means ये वाला नंबर जो होगा आपका कहलाएगा HCF। But यहाँ पे हमें नहीं आया, ये स्टेप हम लग, लिखेंगे एंड फिर से हमें यूक्लिड डिवीजन लेमा अप्लाई करना है। तो चलिए पहले मैं इसको लिख देता हूँ, जहाँ पे आ, आ, सबसे हम किस तरह से लिखते हैं, जो सबसे जो अंदर वाला नंबर होता है ये वाला नंबर, इसको मैं लिखता हूँ जहाँ पे 225 ये इक्वल हो रहा है इसके 135, ऑलरेडी हमने पहले सीखा था b into Q, Q क्या है क्वोशेंट हमारा, क्वोशेंट क्या है वन प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर हमारा क्या है 90, 90।
इसको मैंने क्यों लिखा? इसको मैंने लिखा इस वजह से, बिकॉज ए जो है वो बराबर होता है बी क्यू प्लस आर, जहाँ पे आर जो होता है वो हमारा आर होता है बराबर या इक्वल ज़ीरो के और डिवाइज़र और ज़ीरो के बीच में होता है, ठीक है, या ज़ीरो होता है या डिवाइज़र और ज़ीरो के बीच में होता है हमारा रिमाइंडर। दैट मीन्स ये 90 हमारा या ज़ीरो आएगा या फिर डिवाइज़र से बड़ा हो होगा और डिवाइज़र से छोटा होगा, ठीक है, या हमारा ये ज़ीरो होगा या ज़ीरो से बड़ा होगा बट डिवाइज़र से छोटा होगा। ये वाला जो हमारा 90 है, कहने का मतलब ये है जहाँ पे जो हमें रिमाइंडर मिलता है वो हमेशा इस वाले से, डिवाइज़र से हमेशा छोटा होगा, या ये ज़ीरो होगा या इससे छोटा होगा, कभी भी इस वाले डिवाइज़र से बड़ा नहीं होगा। तो zero less than or equal to R and R which is less than B, इस इस पूरी इक्वेशन का ये मतलब है, ठीक है। तो चलिए पहला स्टेप हमने लिखा, तो इस स्टेप के अंदर हमें जो है रिमाइंडर जो है 90 मिला, तो हमें इसके लिए स्टेप सेकंड फॉलो करना है। ऑलरेडी हम पीछे सीख चुके हैं। तो since remainder remainder is not equal to remainder 90 is not equal to zero, जो हमारा रिमाइंडर है वो ज़ीरो नहीं है। अगर ज़ीरो होता तब हम इसको मान लेते आईसीएफ, लेकिन ज़ीरो नहीं है तो हमें क्या करना होगा, apply Euclid division lemma again. यहाँ पे मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ ईडीएल, बट आपको पूरा लिखना है Euclid division lemma again on किस किस पे लगाएंगे, तब हम लगाते हैं पिछले वाले डिवाइजर्स पे। देखिए यहाँ पे जो 90 है, अब मुझे फिर से, क्योंकि अगर यहाँ पे ज़ीरो आता तो हमारी बात खत्म हो जाती यहीं पे, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो आया नहीं। अब हम क्या करेंगे, इस 35 को उठाएंगे एंड यहाँ पे रखेंगे 135। दैट मीन्स अब हम यूक्लिड डिवीजन लेमा इस रिमाइंडर पे और पिछला जो इसका डिवाइज़र है उस पे लगा रहे हैं, ठीक है ना। तो 135 मैंने अंदर लाया, तो वही मैं लिख रहा हूँ apply on 90 and 135, 135 we get, हमें क्या मिलेगा, तब हमें क्या मिलेगा। ओके, ऐसा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 90 है 135, तो कितने से मैं इसको मल्टीप्लाई करूं कि या तो 135 आए या उससे कम आए। तो जाहिर सी बात है अगर मैं दो से करूंगा तो 1 जो है 80 हो जाएगा, इसलिए मैं इसको एक से ही करता हूँ। तो 190 डिवीजन का असूल होता है इस स्टेप पे जहाँ पे माइनस होती है, जहाँ पे हम पाँच में से ज़ीरो को निकालेंगे तो पाँच बचता है, जहाँ पे तीन है तो जहाँ से कैरी फॉरवर्ड करेंगे जहाँ पे तेरह हो जाएंगे, तेरह में से नौ निकालेंगे बचेंगे चार, तो हमारे पास 45 आ गया। बट रिमाइंडर अनफॉर्चुनेटली हमें जहाँ पे 45 आया, ज़ीरो नहीं आया, इसका मतलब हमें एक स्टेप और करना है अनटिल जब तक हमें ज़ीरो नहीं आ जाता, ठीक है ना। जिस वक्त हमें ज़ीरो आ जाएगा उस वक्त के डिवाइज़र को हम HCF मान लेंगे। तो यहाँ पे नहीं आ रहा, इसलिए ये स्टेप मैं यही, यही वाला स्टेप इंग्लिश में जहाँ पे लिखूंगा, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है मैं करूँगा। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे जो है हमने 135 हमारा इक्वल हो रहा है किसके, बी क्यू। बी हमारे पास क्या है, डिवाइज़र, डिवाइज़र क्या है हमारे पास 90 इंटू क्यू, क्यू क्या है हमारे पास क्वोशेंट, क्वोशेंट है जहाँ पे 1, ये है क्वोशेंट, ये है डिवाइज़र, ये है डिविडेंड, ये है रिमाइंडर, ठीक है ना। प्लस क्या होगा हमारा आर, आर क्या है हमारे पास 45। तो हम क्यों लिख रहे हैं इसको, क्योंकि ये हमारी इक्वेशन होती है B Q plus R division की, ठीक है ना, जिसमें जो हमारा रिमाइंडर होता है वो या तो ज़ीरो होता है या हमेशा डिवाइज़र से छोटा होता है। इसी को हम लिखते हैं इस तरह से इक्वेशन में, ठीक है, कामा करके। चलिए इस स्टेप में भी हमें जो है नहीं मिला, तो मैं इस तरह से लिखूंगा स्टेप थर्ड, मैंने लिखा step third, since remainder 45 is not equal to 0, जो हमारा 45 है जहाँ पे 0 नहीं आया, इसलिए हमें इक्वल डिवीजन लेमा फिर से अप्लाई करना है। Apply equal division lemma again on 45 and 90। अब 90 पे क्यों लगाया हमने, एक तो 45 तो है यहाँ पे ऑलरेडी, ये है 45, और दूसरा 90 पे हम लगा रहे हैं क्योंकि जब अगर यहाँ पे रिमाइंडर हमें ज़ीरो नहीं आएगा, फिर से हमें जो है यहाँ पे इक्वल डिवीजन लेमा लगाना होता है, फिर से मतलब डिवीजन करनी होती है, बट उसके लिए अंदर जो बॉक्स के अंदर हम नंबर लाते हैं वो पिछला डिवाइजर लाते हैं। जिस तरह यहाँ पे जब हम 90 को, को कर रहे थे तो हमने ये वाला नंबर जो है उठा के इधर डाला, जहाँ पे आप 45 है तो हम कौन सा लाएंगे, ये वाला डिवाइज़र अंदर लाएंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है जो हमें समझना है, ठीक है ना। अगर हमें ये स्टेप समझ नहीं आ रहा और जहाँ पे ये वाला जो लिख रहे हैं ये दो हमें समझ नहीं आ रहे, तो इसका मतलब है हमें जो है फिर से वीडियोस देखने की ज़रूरत है। शुरू से जो हमने ऑलरेडी HCF का पहला कंसेप्ट डिस्कस किया है उसको समझने की ज़रूरत है। तो चलिए 45 इंटू कितना करेंगे हम, या तो 90 आएगा या उसके करीब आएगा। अगर 45 को 2 से मैं करता हूँ तो दो पंजे कितना हो जाएगा 10, एंड टू इंटू फोर हो जाएगा हमारे पास 8 प्लस कैरी फॉरवर्ड का 1 हो जाएगा 9, 90 हो गया। अब डिवीजन का असूल होता है 0 में से 0 निकालेंगे 0, 9 में से 9 निकालेंगे 0, जहाँ पे हमें रिमाइंडर जो है फाइनली रिमाइंडर जो है हमें मिला 0। अब हमें इक्वल डिवीजन लेमा कहता है कि जब आपको रिमाइंडर 0 मिलेगा उस वक्त का डिवीज़र, उस वक्त का हमारा डिवीज़र क्या है, 45 है, तो उस वक्त का डिवीज़र हमारा HCF होगा। मतलब ये जो 45 है ये अब हमारा HCF बन चुका है। बट इतना हम जल्दी नहीं करेंगे, ये हमें लिखना पड़ेगा यहाँ पे। चलिए ठीक है, 45 एंड 90 पे हमने किया अप्लाई, एंड यहाँ पे जो इसी इक्वेशन को मैं लिख रहा हूँ, जब 90 पे मैंने किया अप्लाई 19 एंड 45 पे, तो हमें क्या इक्वेशन बनी, 9 45 एंड 2 2 प्लस 0, ठीक है ना। इसको मैं इस तरह से बॉक्स में रखूंगा, एग्जामिनर को कैची लगेगा, वो हमें थोड़ा मैक्स देगा। तो फाइनल हमें क्या है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो आर है वो ज़ीरो है, हमारी जो है A is equal to B Q plus R, क्योंकि हमारी इक्वेशन है, एंड जो जिसके अंदर जो हमारा आर होता है ये हमेशा डिवाइज़र से छोटा होता है, लेकिन जो है या ज़ीरो के इक्वल होता है या ज़ीरो से बड़ा होता है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ at this step, at this step we got remainder is equal to zero. इस स्टेप पे हमें रिमाइंडर ज़ीरो मिला है। देयरफॉर, देयरफॉर देखिए इस तरह से भी हम लिख सकते हैं या दूसरी तरह से भी। देयरफॉर HCF of किसका HCF, पूरी जो शुरू में क्वेश्चन था, क्वेश्चन क्या था हमारा 135 एंड 225, HCF of 135 and 225 is कौन सा इसका डिवीजर 45, 45, ये है हमारा आंसर, दैट्स इट, ठीक। चलिए तो ये हुआ हमारा पहला क्वेश्चन। दूसरा भी हम करेंगे, बट इसको मैं फिर से एक बार समझाता हूँ ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो। तो चलिए बात हम शुरू करते हैं फिर से। हमने क्या किया इस क्वेश्चन के अंदर, हमने इक्वल डिवीजन लेमा को अप्लाई करना था और HCF निकालना था 135 का एंड 225 का। अब ऑलरेडी मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं कि हम HCF जो है पहले ट्रेडिशनल मेथड से, फैक्टराइजेशन मेथड से भी करते थे। जिस तरह से 135 हम इस तरह से रखते, दूसरे साइड में 225 रखते, फिर इनको इनके प्रोडक्ट की फैक्टराइजेशन में लिखते और वैसे हम जो है HCF निकालते। बट यहाँ पे जो है जब नंबर्स बड़े होते हैं तो हमें फिर जो है चीज़ें कम्प्लेक्स हो जाती हैं उस तरह से लाइनें ड्रा करने में, क्योंकि जब पेजेस भर जाएंगे, ठीक है ना। इसलिए हमारे पास एक सिंपल सा दूसरा तरीका होता है इक्वल डिवीजन लेमा एल्गोरिथम। एल्गोरिथम का मतलब मैंने ऑलरेडी पहले समझाया था कि ये एक ये एक मैथ की इक्वेशन को सॉल्व करने का जो होता है प्रोसीजर होता है, जिसके अंदर हम प्रॉपर जो स्टेप होते हैं जैसे हमें पहले किसी मेथड में बताए गए हैं वैसे ही फॉलो करते हैं।
तो इक्वल डिवीजन लेमा के जो स्टेप्स थे वो क्या है स्टेप्स, कि अगर हमारे पास दो नंबर हैं, फॉर एग्जांपल एक है one thirty five and two two five, उसमें से जो बड़ा नंबर है that is two two five, उसको आप बॉक्स के अंदर रखो एंड जो छोटा नंबर है आपका आप उसको बॉक्स के बाहर रखो 135, और इन पे आप डिवीजन करो, ठीक है ना, इनको तकसीम करो जो आपने पहले सीखी। तो हमने तकसीम की, हमने देखा, हमने जब तकसीम की तो हमें रिमाइंडर मिला 90, ठीक है ना। तो दिन हमें जो है ऑलरेडी इक्वल डिवीजन लेमा कहता है जब आपको ये 90 मिला तो साथ में आपको स्टेप लिख लेना है, ठीक है ना। इस स्टेप में हमें जो है 225 को जब 135 से हमने डिवाइड किया तो एक क्वोशंट में मिला और 90 रिमाइंडर में मिला, तो यही आपको इक्वेशन में लिखना है। तो यही वाला जो स्टेप था, ये वाला स्टेप पहला, ये वाला हमने उठाया और इक्वेशन में लिखा, जहाँ पे मतलब 225 लिखा मैंने, फिर लिखा 135 एन टू वन एन टू नाइन्टी। अब ये वाला स्टेप हम क्यों लिखते हैं, ऑलरेडी मैं पहली क्लास में डिस्कस कर चुका हूं। जब डिवीजन होती है तो ये वाली जो डिविडेंड होता है ये हमेशा बराबर होता है 135 इंटू वन प्लस रिमाइंडर के, ठीक है ना। तभी ये वाला स्टेप हमने जहां पे लिखा। हमें इक्वल डिवीजन लेमा कहता है कि अगर आपका जो रिमाइंडर है अगर ये जीरो होगा उस वक्त का जो बी होगा, ये वाला मतलब जहां पे जो बी होगा, ये वाला जो डिजिट होगा आपका, वो आपका आईसीएफ होगा। अगर ऐसा नहीं होता तब आपको क्या करना है, फिर से इक्वल डिवीजन लेमा अप्लाई करना है। तब आप रखेंगे इस वाले रिमाइंडर को बॉक्स के बाहर रखेंगे एंड बॉक्स के अंदर जो आप नंबर लाएंगे वो लाएंगे जो आपका पिछला डिवीजर था। हमारा पिछला डिवाइजर क्या था, 135, हमने अंदर लाया 90 135 पे फिर से हमने इक्वल डिवीजन लेमा अप्लाई किया एंड हमें आया 45, एक हमें 45 मिला, फिर से हमें रिमाइंडर जीरो नहीं मिला। ये वाला पॉइंट जो है, जो सेकंड स्टेप हमने किया, हमने सेकंड स्टेप यहाँ पे नोट किया कि 135 हमने अंदर रखा था, 90 डिवाइजर में था एंड 1 क्वोशंट का था और रिमाइंडर हमें मिला 45। इक्वल डिवीजन लेमा हमें कहता था कि अगर आपको इस जगह पे 45 की जगह पे जीरो होता तब आप 90 को आईसीएफ मानते, लेकिन आपको नहीं मिला, इसलिए आप जो है 45 को रिमाइंडर को बाहर रखो और अंदर नया डिवाइजर लाओ। डिवाइजर कौन सा है, पिछला। अब क्या है डिवाइजर, 90, ठीक है ना। देखो हमने अब 135 नहीं लाया, हमने कौन सा लाया, इसका डिवाइजर 90 जो था उसको अंदर ले आए हम, ठीक है, अंदर रखा हमने, अब 45 को बाहर रखा, तो हमने इसको फिर से जो है इक्वल डिवीजन लेमा अप्लाई किया, इक्वल डिवीजन लेमा अप्लाई हुआ तो हमें रिजल्ट जो है जहाँ पे रिमाइंडर जीरो मिला, क्वोशंट दो मिला एंड इसको हमने स्टेप तीन को हमने जहाँ पे जो है नोट किया इस तरह से 90 45 ये है हमारा डिवाइजर, एन टू ये है हमारा क्या है quotient and then we have this remainder जो हमारा ज़ीरो है। अब हमें इक्वल डिवीजन लेमा कहता था जब आपको रिमाइंडर ज़ीरो आ गया है तो आपको वहीं पे स्टॉप कर लेना है, वहीं पे रुक जाना है एंड उसके पीछे जो आपका डिवाइजर है, दैट मीन्स ये वाला जो डिजिट है, डिवाइजर जहाँ पे हम रखते हैं, जहाँ पे क्वोशेंट रखते हैं, जहाँ पे रिमाइंडर रखते हैं, जहाँ पे हमारा डिविडेंड होता है, ठीक है ना। तो इक्वल डिवीजन लेमा कहता है जब आपका जो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए उस वक्त का जो आपका डिवाइजर होगा आप उसको एज्यूम कर लेंगे ये आपका आईसीएफ है। तो इस स्टेप में हमें जो रिमाइंडर है वो ज़ीरो मिला और इसका जो डिवाइजर है वो 45 है, इसलिए हमने 45 को जो है HCF एज्यूम कर लिया किसका, 135 एंड 225 का। ये था हमारा पहला क्वेश्चन। I am sure कि आपको समझ आया होगा। अगर समझ नहीं आया कोई स्टेप तो आप फिर से हमें जो है बता सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं या हमें कॉल कर सकते हैं। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, उसको हम करते हैं नेक्स्ट पार्ट में।